नमस्कार मैं हूँ अंकुर और आप देख रहे हैं सत्यहिंदी.com अजसा कि आपको पता है कि सत्यहिंदी का एप भी आ चुका है तो उसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएए वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा जहाँ पर आप अगर क्लिक करेंगे तो आप वो एप डाउनलोड कर सकते हैं अब एक रचा डाल लेते हैं अब तक की खबरों पर मद्यप्रदेश में सरकार चला रही बीजेपी के विधायक राजेश प्रजापती मंगलवार रात को एक डियम के आवास के बाहर धरने पर बैट गए विधायक ने आरोप लगाया कि छतरपुर के डियम ने उनसे मुलाकात नहीं की और दलित होने के कारण उनकी उपेक्षा की जा रही है विधायक ने पत्रकारों से बाचीत में कहा कि वे अपरे शेत्र के समस्याओं को लेकर डियम से मिलने आए थे लेकिन डियम कहीं चले गए और वे उनका इंतजार करते रहे विधायक ने कहा कि लोटने के बाद डियम आटियों से बाकी अफसरों करमचारियों से मिलते रहे लेकिन उनसे नहीं मिले उन्होंने कहा कि डियम एक दरित विधायक से मिलकर उनकी समस्याओं को नहीं जानना चाहते उत्रपदेश में आगामी विधानसवा चुनाओ से पहले कॉंग्रेस ने महेंगाई के खिलाफ 32,240 किलोमीटर की पद्यात्रा करने की योजिना बनाई है इसके लाबा 5,000 नुकर सभाएं भी की जाएंगी इस दोरान नहरू जैनती पर 14 नमंबर से 24 नमंबर के बीच 403 विधानसवाओं में भाजपा हटाओं महेंगाई भगाओं के नारे के तहट पद्यात्रा निकाली जाएगी पृति एक दिन नियुनतम 10 किलोमेटर की पद्यात्रा होगी पद्यात्रा के दोरान महेंगाई के समस्या पर नागिर्कों के साथ बैठक होगी और घर-घर कॉंग्रिस के प्रतिग्या पत्र का वितरन किया जाएगा पद्यात्रा के रूट पर पढ़ने वाले हाट बाजार में शाम को रोजाना नुकर सभा होगी पृतियक विधान सभा में 80 किलोमेटर की पद्यात्रा होगी जो नियुनतम 60 ग्राम सभाओं से होकर निकलेगी इसके लाबा प्रदेश भर में 24,180 ग्राम इस्तर ये बैठके ह नई दिल्ली में अफगानिस्तान को लेकर हो रही एनसस तरकी बैठक में शामिल आठ देशों द्वारा की गई घोशना में कहा गया है कि अफगानिस्तान के जमीन का उपयोग किसी भी आतंगवादियों को पना देने प्रिशक्षण देने या वित्तपोशन के लिए नहीं जताई गई प्रादिक सयोग और समयवय का समय है पता देने अफगानिस्तान को लेकर दिल्ली में छेत्य सुरक्षा वारता में रूस, इरान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमिनिस्तान और उजबेकिस्तान के सुरक्षा अधिकारी भाग ले रहे हैं। इसकी मेजबानी भारत कर रहा है, इसमें पाकिस्तान और चीन ने भाग नहीं निया है। बुद्बार सुबर सिंगू बॉडर पर एक किसान का शब पेड़ से लटका हुआ मिला है पुलिस ने कहा कि प्रायरंबिक रिपोर्टर से पता चलता है कि किसान ने कथे तोर पर आत्म हत्या की है इस मामले में CRPC की धारा 174 के तहट जांच की कारबाय शुरू कर दी गई है पुलिस के अनुसार मिरतक की पहचान फतेगड साहिव जिले के रुड की गाउन निवासी गुरप्री सिंग के रूप में हुई है वहीं भारतिय किसान यूनियन एकता सिद्धूपूर से जुड़े थे वहीं भारतिय किसान यूनियन एकता सिद्धूपूर के फतेगड साहिव के जिला सायोजक गुरजिंदर सिंग ने कहा है कि गुरप्रीत सोंबार को अपने गाउं से वापस सिंगु बॉर्डर पर लोड़ा था उन्होंने कहा कि गुरप्रीत पिछले दो दिनों में किसानों के साथ अपनी बातचीत में इस बात से परिशानी जाहिर कर रहा था कि सरकार एक साल होने के बाद भी किसानों की मांगों को नहीं सुन रही है वो इस गतिरोत को लेकर परिशान था सिंग ने कहा कि पीडित ने अपने पीछे कोई नोट नहीं छोड़ा है उसके बाए हाथ पर एक शब्द लिखा है जिम्मेदार NCP नेता नवाब मलिक ने अम महराश के पूर मुख्यमंत्री देविंद फंडविस पर पलटवार किया है मलिक ने कहा कि फंडविस के आदेश पर ही पूरे महराश में उगाही और वसूली का काम किया जाता था नवाब मलिक ने फंडविस पर जाली नोट का कारोबार करने का भी आरोप लगाया मलिक ने कहा कि जब नोट बंदी हुई कई राज्यों में जाली नोट पकड़े गए लेकिन एक साल के बाद भी आठ अक्टूबर 2017 तक महराष्ट में एक भी जाली नोट पकड़ने का केस नहीं आया इसके पीछे कारण था फंडविस का से नेकसस को संरक्षन था मलिक ने इसके साथ ही कहा कि 8 अक्टूबर 2017 को एक छापे मारी हुई इसमें 14 करोड 56 अक्ट रुपए के जाली नोट पकड़े गए उस मामले को रफा दफा देविंद फंडविस में कराया था इसमें इबरान आलम शेक रियाज शेक को पकड़ा गया लेकिन बाद में इस जबती को 8,80,000 रुपए बता कर दवा दिया गया जाली नोटों के कारोबार का आरोफ फंडविस पर लगाते हुए नसीपी नेता नवाब मलेक ने कहा कि पाकिस्तान के जाली नोट भारत में चले मामला दर्ज हो और उसमें कुछ दुनों में जमानत हो जाती है मामला एनाईयो को नहीं दिया जाता है नोट कहां से आ रहे थे इसकी जाज आगे नहीं बढ़ती है क्यूंकि जो लोग इसका रैकेट चला रहे थे उनको फणनविस सरकार का सरनक्षन प्राप्त था नसीपी नेता नवाब मलेक ने कहा कि पूरु मुख्यमंत्री देविन्द फणनविस समीर वानखेडे को बचाने की कोशिच कर रहे है क्यूंकि वानखेडे उनका पुराना करीबी है इसके साथ इनोंने कहा कि फणनविस ने सारे अंडर वर्ड कनेक्टेड लोगों अपराधियों को सरकार आयोगों में पद पर बैठाया इस दोरान मलिक ने मुन्ना यादब जैसे कई लोगों के नाम और कारणा में बताई नवाब मलिक ने कहा कि फणनविस ने राजनीती का अपराधिकरन किया नवाब मलिक के देविंद फणनविस पर हमले के बाद बीजेपी ने मलिक के हाइडरोजन बम गिराने के दावे पर मजाख मनाया बीजेपी नेता आशी शेलार ने पलटवार करती हुए कहा कि जिन लोगों ने हाइडरोजन बम का दावा किया वो फुल जड़ी भी नहीं फोड सके इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हाँ मुन्नायादब हाजी अराफात और हैदर आजम पार्टी कार करता हैं लेकिन अराफात और आजम के खिलाफ एक भी मामला नहीं है उनके बारे में परताल के बाद ही उनको पार्टी में लिया गया था और इनमें से कुछ भी फड़नबिस के समय में नहीं हुआ जैसा दावा किया गया है उन्होंने ये भी कहा कि इमरान आलम शेख जो नकली नोट के साथ पकड़ा गया था उस समय वो कॉंग्रेस सर्जेब था और अब एनसीपी कार करता है नवा मलिक के दोरा देविंद फड़नबिस पर हमले के एक घंटे बाद फड़नबिस ने लेख एक जोर्ज बर्नार्ड शो के एक उत्तरन के साथ जवाब दिया जिसमें कहा गया है कि मैंने बहुत पहले सीखा था कि सूर के साथ कभी कुष्टी ना करें आप गंदे हो जाते हैं और इसके अलावा सूर इसे पसंद करता है उत्रपदेश के कासगंज के कोदबाली में यूवक की मौत होने पर पाँच पुलिस करीयों को सस्पेंट कर दिया गया है दरसल एक किशोरी को अगबा करने के आरूप में अलताफ नाम के यूवक को पुलिस ने हिरासत में लिया था लेकिन उसने अस्पताल में दम थोड़ दिया वहीं अलताफ के पिता का कहना है कि उन्होंने खुद अपने बेटे को पुलिस को सौपा था लेकिन हवालात में पुलिस ने उनके बेटे की हत्या कर दी है उतरपदेश के कासगंज में पुलिस हिरासत में यूबक की मौश से यूपी पुलिस एक बार फिर सवालों के घेरे में है इस मामले में यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने कासगंज पुलिस अधीक्षक रोहन प्रमोद बोत्रे की बाइट को टूइट करते हुए सवाल उठाएं स्रीनिवास बीवी ने कहा है कि थाने के बात्रूम में लगी नल की टोटी से लटक कर कोई आत्महत्य कैसे कर सकता है यूपी पुलिस क्या आरोपी की लंबाई एक से दो फीट की थी ऑनलाइन ब्यूटी ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म नायका की संस्तापक फालगुनी नायर देश की सबसे अमीर सेल्फ मेड महला अरपती बन गई है दरसल नायका की पेरेंट कंपनी FNS E-कॉमर्स वेंचर लिमिटेट के शेर बुद्बार को स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुए है लिस्टिंग के साथ ही कंपनी के शेरों में 89 फीशिदी की तेजी देखी गई फालगुनी नायर जो की नायका की आधि मालिक हैं उनकी इसके साथ ही संपत्ती 6.5 बिलियन डॉलर की बताए जा रही है इसके साथ ही वे दुनिया की सबसे अमीर लोगों की श्रेणी में आखडी हुई है बता दें कंपनी का इशुई प्राइस 1125 रुपए था लेकिन ये 2,054 रुपए पर लिष्ट हुआ राजिस्तान के बाडमेर जिले में जोदपूर नैशनल हाईवे पर नेजी बस और ट्रक की टककर होने से बड़ा हास्सा हो गया टककर के कारण आग लगने से अब तक 11 लोगों की मौत होने की खबर है और 23 लोग उस्पिताल में भरती है मरने वालों की संख्या में इजाफा हो सकता है हादसे के बाद मुख्यमंत्री आशोक गयलोत ने बाडमेर कलेक्टर को बचाव कारें के लिए निर्देशिक किया है और गयलों का बहतर इलाज सुनिशित करने को कहा है अब तक की सुर्ख हमें इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्तिहिंदी.com के साथ सत्तिहिंदी का एप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर